पहला गाइस ये जो सील है इसको ब्रेक करते हैं। यहाँ पर मिलता है एक बॉक्स जो पैकिंग है। सिंपली गाइस इसको भी ब्रेक करते हैं। ये है Tecno Camon 16 का बॉक्स, तो आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर दोस्तों राइट साइड की तरफ आपको देखने को मिल जाएगा Tecno Camon 16 four G B sixty four G वाला वेरिएंट के साथ आता है। पीछे की तरफ कुछ यहाँ पर हाईलाइटेड है, आप यहाँ पर देख सकते हो। और लेफ्ट साइड की तरफ देखा जाए तो 64 megapixel ultra quad camera setup के साथ स्मार्टफोन आता है। नाइट पोर्ट्रेट मोड भी मिलता है स्मार्टफोन के अंदर और यहाँ पर सुपर वीडियो मोड भी मिलता है। और यहाँ पर जो प्रोसेसर मिलता है जी सेवेंटी और यहाँ पर जो डिस्प्ले मिलता है सिक्स पॉइंट एट इंच जो डॉट इन डिस्प्ले के साथ स्मार्टफोन आता है। और यहाँ पर 18 वाट का फास्ट चार्जर सपोर्ट के साथ स्मार्टफोन आता है। सिंपली गाइस यहाँ पर जो सील है इसको भी ब्रेक करते हैं। इसके बाद इस सील को भी ब्रेक करते हैं। इसके बाद गाइस सिंपली बॉक्स को ओपन करते हैं और देख लेते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या देखने को मिलता है। काफ़ी टाइट बॉक्स है और दोस्तों बॉक्स का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी अच्छा खासा लगा है दोस्तों। और यहाँ पर आप देख सकते हो एक छोटा सा बॉक्स के साथ यहाँ पर आता है और यहाँ पर ई एम आई नंबर वगैरह यहाँ पर मिलता है। इस बॉक्स के अंदर मिलता है वारंटी, जैसे कि ट्वेल्व प्लस वन मंथ का वारंटी आपको मिल जाएगा। और मिलता है टी पी यू केस, जिसका क्वालिटी आप यहाँ पर देख सकते हो थोड़ा सा डार्क कलर में आता है। और दोस्तों यहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो ये है स्मार्टफोन। तो स्मार्टफोन के बारे में थोड़ी देर में बात करेंगे दोस्तों। यहाँ पर मिलता है टेन वाट का नॉर्मल सा चार्जर, लेकिन गाइस स्मार्टफोन सपोर्ट करता है एटीन वाट चार्जर को। उसी के साथ स्मार्टफोन आता है माइक्रो यूएसबी केबल के साथ, आप यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर मिलता है आपको सिम रिजेक्टर पिन, आप यहाँ पर देख सकते हो। गाइस ये है स्मार्टफोन। तो स्मार्टफोन को सेटअप करते और मिलते हैं आपके साथ face to face. Hello guys, मैं हूं संजय, आप देख रहे हैं Mr Sanjoy YouTube channel. स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। फाइनली गाइस मेरे पास आ चुका है टेक्नो की तरफ से brand new smartphone Tecno Camon 16। तो आप यहां पर देख सकते हो, इसको मैंने परचेस किया फ्लिपकार्ट के ऊपर जो बिग बिलियन डे सेल चल रहा था उसी में दोस्तों काफ़ी डिस्काउंट के साथ। क्योंकि गाइस स्मार्टफोन जो लॉन्च हुआ था ten thousand nine hundred ninety nine rupees में, लेकिन गाइस इसको मैंने परचेस किया नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ में। तो जान लेते हैं कैसा होने वाला है Tecno Camon 16। पहला बात किया जाए स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी की डिज़ाइन के बारे में। यहाँ पर जो डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा खासा है, क्योंकि गाइस स्मार्टफोन आता है पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ। यहाँ पर ग्लॉसी लुक है और स्मार्टफोन की पीछे की तरफ है quad camera setup, quad LED flash और फिंगरप्रिंट सेंसर। और थोड़ा नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पर टेक्नो का ब्रांडिंग और कैमॉन देखने को मिल जाएगा। स्मार्टफोन की राइट साइड की तरफ रहने वाला है पावर ऑन अप बटन और वॉल्यूम अप या डाउन बटन, और ऊपर की तरफ कुछ भी नहीं रहने वाला है। और स्मार्टफोन की लेफ्ट साइड की तरफ है सिम ट्रे, जहां पर मिलता है dedicated SIM slot, dual four G SIM को सपोर्ट करता है। और स्मार्टफोन की नीचे की तरफ है microphone, three point five M audio jack, micro USB port और एक स्पीकर ग्रिल। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाए तो स्मार्टफोन आता है पंच होल डिस्प्ले के साथ और इसका डिस्प्ले का जो बेजल और नीचे जो चेन है काफी छोटा भी है। क्योंकि गैस कुल मिलाकर बताया जाए दोस्तों Tecno Camon 16 का जो डिजाइन है काफी अच्छा खासा है उसका प्राइस का हिसाब से। बात किया जाए इसका डिस्प्ले के बारे में, स्मार्टफोन आता है 6.8 इंच HD plus display के साथ। यहाँ पर रहने वाला है पंच होल डिस्प्ले। यहाँ पर मैं एक वीडियो प्ले कर रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो इसका डिस्प्ले का क्वालिटी कैसा है। ऐसे भी गैस यहाँ पर HD plus display है, अगर यहाँ पर फुल HD display रहता तो काफ़ी अच्छा खासा होता। ऐसे भी गैस इसका जो प्राइस है उसी प्राइस के अंदर काफ़ी सारा smartphone brand full HD plus display provide कर रहा है, इसलिए दोस्तों मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। बात किया जाए स्मार्टफोन की प्रोसेसर के बारे में, स्मार्टफोन आता है मीडियाटेक की तरफ से G70 chipset के साथ। ऐसे भी गैस स्मार्टफोन के ऊपर डिटेल गेमिंग रिव्यू आने वाला है, उसके लिए अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद बात किया जाए स्मार्टफोन की सबसे बड़ा हाईलाइटेड फीचर्स के बारे में, जो है गैस इसका कैमरा सेटअप। स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ क्वाड कैमरा सेटअप के साथ। इसका जो प्राइमरी सेंसर होने वाला है 64 मेगापिक्सल, उसी के साथ मिलता है 2 मेगापिक्सल माइक्रो लेंस के लिए, 2 मेगापिक्सल है डेप्थ सेंसर और लास्ट जो सेंसर होगा AI सेंसर। सच का तो दोस्तों इसका जो 64 मेगापिक्सल है काफी अच्छा खासा यहाँ पर फोटो निकल के देता है। आप यहाँ पर कुछ पिक्चर सैंपल देख सकते हो, जो पिक्चर क्वालिटी है दोस्तों काफी अच्छा खासा, और यहाँ पर फोकस वगैरह जो हो रहा है दोस्तों काफी अच्छा खासा, यहाँ पर कलर वगैरह भी सही से आ रहा है। और दोस्तों आप यहाँ पर कुछ पोर्ट्रेट सैंपल भी देख सकते हो जो बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छा तरीके से ब्लर वगैरह भी किया है। यहाँ पर एज डिटेक्शन भी बहुत ही अच्छा खासा है। इस कैमरा का वीडियो सैंपल आप यहाँ पर देख सकते हो, जो वीडियो में बुके इफेक्ट भी दे रहा है, क्योंकि गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो सब्जेक्ट को बहुत ही अच्छा तरीके से फोकस कर रहा है और बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छा तरीके से ब्लर कर रहा है। बात किया जाए इसका सेल्फी कैमरा के बारे में, स्मार्टफोन आता है 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ। इसका जो सेल्फी कैमरा है दोस्तों वो भी जबरदस्त है, क्योंकि गैस आप यहाँ पर कुछ पिक्चर सैंपल देख सकते हो, जो कलर वगैरह आ रहा है सही से आ रहा है। और दोस्तों यहाँ पर कलर बूस्ट इतना ज़्यादा नहीं मिलता है, जो नेचुरल कलर है दोस्तों नेचुरल कलर भी दिखाई दे रहा है। और पोर्ट्रेट फोटो की तरफ देखा जाए तो बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छा तरीके से ब्लर वगैरह भी किया है। ऐसे भी गैस टेक्नो का जो कैमोन सीरीज है वो माना जाता है कैमरा के लिए बहुत ही अच्छा खासा। स्मार्टफोन के अंदर जो कैमरा परफॉर्मेंस मिलने वाला है वो दोस्तों कमाल की। बात किया जाए स्मार्टफोन की बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में, स्मार्टफोन आता है 5000 mAh बैटरी के साथ। यहाँ पर 18 वाट का चार्जर का सपोर्ट है, लेकिन गैस स्मार्टफोन आता है 10 वाट का चार्जर के साथ और स्मार्टफोन के अंदर रहने वाला है माइक्रो एसबी पोर्ट। क्योंकि गैस यहाँ पर अगर टाइप सी पोर्ट देता तो काफी अच्छा खासा होता, क्योंकि गैस अभी तो 2020 का जमाना है और हर स्मार्टफोन लेकर आ रहा है टाइप सी पोर्ट, तो यहाँ पर अगर टाइप सी पोर्ट देता तो काफी अच्छा खासा होता। ऐसे भी गैस यहाँ पर 18 वाट का चार्जर का सपोर्ट भी है। ऐसे भी गैस Tecno Camon 16 के अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक मिलता है। इसका फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक कैसा काम करता है वो गैस देख लेते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो इसका जो फिंगरप्रिंट सेंसर है वो काफी फास्ट है। आप यहाँ पर देख सकते हो जब मैं टैप कर रहा हूँ तुरंत ओपन हो जाता है। बात कर लेते हैं इसका फेस अनलॉक कैसा होने वाला है। गैस इसका जो फेस अनलॉक भी फास्ट होने वाला है। आप यहाँ पर देख सकते हो इसका जो फेस अनलॉक बहुत ही फास्ट है। जब मैं दोस्तों ऑफ कर रहा हूँ स्क्रीन को और दोस्तों तुरंत ओपन कर रहा हूँ, आप देख सकते हो बहुत ही फास्ट ये ओपन भी हो जाता है। क्योंकि गैस कुल मिलाकर बताया जाए दोस्तों स्मार्टफोन जो मैंने परचेस किया नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड रुपीज़ में, उसी प्राइस के अंदर किंग होने वाला है। इसके बाद टेस्ट कर लेते हैं इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। ऐसे भी गैस यहाँ पर जो डिफॉल्ट रिंगटोन मिलता है वो मैं प्ले करने वाला हूँ, तो आप यहाँ पर सुन सकते हो। वॉल्यूम को मैंने पूरे के पूरे ऑफ कर दिया। मुझे लगता है दोस्तों इसका जो साउंड क्वालिटी वो ज़बरदस्त है, इतना ज़्यादा लाउड भी नहीं है दोस्तों, क्लियर वगैरह सही से आ रहा है। इसके बाद बात कर लेते हैं कैसा होने वाला है Tecno Camon 16, क्या आपको लेना चाहिए कि नहीं। ऐसे भी गाइस स्मार्टफोन के साथ ये मेरा पहला दिन है, थोड़ी देर इंतजार करिए क्योंकि गाइस इसके ऊपर फुल रिव्यू आने वाला है, तब मैं बताऊंगा स्मार्टफोन क्या आपको लेना चाहिए कि नहीं। ऐसे भी गाइस मैंने जितना टाइम इसके साथ बिताया दोस्तों उसके मुताबिक देखा जाए तो स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा खासा है, क्योंकि गाइस यहाँ पर जो स्पेसिफिकेशन मिल रहा है काफ़ी अच्छा खासा, जैसे कि बात किया जाए इसका कैमरा परफॉर्मेंस, इसका डिज़ाइन, इसका बैटरी और कुल मिलाकर देखा जाए तो इसका प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा खासा है। इसके हिसाब से देखा जाए तो Tecno Camon 16 उसका प्राइस के हिसाब से किंग होने वाला है। तो आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों, क्योंकि दोस्तों सबका राय तो अलग अलग होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारा डाउट क्लियर करा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करिए, उसी के साथ साथ जो मेरा नया मेहमान हो अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपका कुछ भी क्वेश्चन वगैरह है इस Tecno Camon 16 के बारे में मुझे Instagram पर फॉलो भी कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, take care friends.